गुड़ मॉर्निंग स्टुडेंट्स आप सभी का जुलोजी की ओनलाइन क्लासेज ने हार देक स्वागत है आप सभी की छुट्टियां दिपावली की बहुत अच्छी रही होगी वेशे तो छुट्टियां चल रही है अपनी तो बहुत लंबे समय से दिपावली सभी की अच्छी रही होगी मेरे तो यही कामना है आगे भी आपके यही त्योहार बहुत अच्छे से गुजरे आपकी जिंदगी बहुत अच्छे से चले तो स्टाड करते हैं अपन अपनी नेक्स क्लास आज की प्रिविश क्लास का अगर आपको कुछ याद हूँ तो अपन ने बेक्टिरियम सेल स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल से पड़ लिया था जो लास्ट क्लास हुई थी अपनी वो थी क्लास नंबर 32 आज क्लास नंबर है 33 सिक्वेंस से चल रहे हैं अपन यूटूब पे आप एक से लेके 32 तक क्लासे मिल जाएगी जो दिपावली पहले ही लगबग लगबग सारी अप्रोड हो चुकी थी और आपने कवर भी उनको कर लिया होगा जहां तक मेरे को पता है आपकी क्लास में से लगबग 50 या 60% स्टुडेंट सी रेगुलर क्लास ले रहे हैं बाकी के द तो मेरे बेजे के नोट्स लिखते हैं या किसी अपनी क्लास में से लेके नोट्स लिखते हैं तो ऐसे नोट्स लिखने का कोई मतलब नहीं है जब तक आपको टोपिक समझ में नहीं आ रहा है तो उसको लिख के क्या करोगे लास में वही काम है आप रटोगे उस चीज को त आगे भी हो चीज़ आपके लंबे टाइम तक याद रहेगे, ठीक है, तो पहले वीडियो देखा करो, फिर लिखा करो, लिए रहे, तो चलते हैं अपने अपने क्लास की तरफ, लास्ट क्लास में अपने बेक्टेरियम सेल स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल से जान लिया था, बेक्टेरियल सेल स्ट्रक्चर में अपने उसकी स्लाइम लेर और केप्सुल के बारे में डिटेल से बात किये थी, सेकेंड नमबर पे सेल प्रोजेक्शन्स, जाको उससे का जो प्रक्सेप है, जैसे पिली है और उसका फ्लेजिला है, ठीक है, ऐसे अपने सेल इनवलप, से सेल वॉल, दोनों की डिटेल से बात कर लिए थी, ठीक है, जो पने फस्टेर में भी देखा था, ऐसे ही लासर अपने इंट्रा साइटो प्लाजमिक या एक्स्ट्रा साइटो प्लाजमिक मेंब्रेंस के बारे में पढ़ा, जैसे मीजोसोम और क्रोमेटो फोर्स, दोनों के वही डिटेल बता दी थी मैंने, mostly जो इसमें आपके सलिबस में दे रखा है वो मीजोसोमी था, जो मैने आपको डिटेल से समझा दिया था, जो क्रोमेटो फोर्स होते हैं, जीने पर बोल रहे थे, वर्ण की लावक, क्रोमेटो फोर्स, क्या बोल रहे थे, वर्ण की लावक यानि कि अपन bacterial cell की बात कर रहे थे उसके structure की बात कर रहे थे तो bacterial cell की जो inner membrane है वो अंतरवलित होकर एक सरंचना बनाती है जिसे chromatophore बोलते है जो उसके solution में help करती है बड़े-बड़े animals है जिसे humans है इन में तो क्या lungs होते है solution के लिए respiration की लिए लेकिन bacteria तो बहुत छोटे होते है जोने अपन normal आखों से देख ही नहीं सकते उसके लिए अपन को microscope की जुरुद पढ़ती है तो इनमें lungs होने ही सही रहे तो इनमें chromatophore से और बोलन की लवक नामक organ पाई जाते है बहुत ही छोटे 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 तो ये इनमें solution का काम करते है बस इतना सा आप दिहान रखना है clear है आज कर जो अपना topic रहेगा वो भी bacteria के उपर ही है वो है genetic material of bacteria पहले भी आपने पढ़ा होगा इसके बारे में काई students की सिकाइथ है कि sir आप पढ़ाते टाइम बहुत गुस्से में होते हो वो गुस्से नहीं होता है उस टाइम वो समझाने की टाइम में आपके लिए expiration होते है मेरे चेहरे के भाव होते है जिससे आपको देखकर ये लगता है कि पता नहीं सर डाट रहे है गुस्से से पढ़ा रहे है अगर गुस्से से नहीं पढ़ाऊंगा तो मेरे वो कुछ याद ही नहीं रहेगा मैं पढ़ाएं नहीं पढ़ाऊंगा आपको कि मेरे वो क्या पढ़ाना है क्या नहीं पढ़ाना है तो फिर गुसे में निकल जानी है मेरी class तो तो उस time में सोचता हूँ कि बचो क्या पढ़ा मैं कैसे समझाना है उस time मेरे चेहरे के भावी ऐसे होता है अब हमेशा ही तो हसत नहीं सकते हैं अपन कि हसता ही रहूं हसता ही रहूं तो अपनी class नहीं होनी है हसे कब जब आप अपने सामने बेठे रहो तो आपसे कुछ extra knowledge की बाते करें मजाक करें जोक मारें तब तो हसे भी अप सामने कोई है नहीं आप हो जो online वीडियो देखते हो ठीक है यहां पर मैं अकेला हूं तो आज पर अपना टोपिक रहेगा वह है कि जैनेटिक कि मेटेरियल और अफ कि बैक्टेरिया यानि जीवानों का अनुवानसिक पधार्थ ये जीवानों का अनुवानसिक प्रधार्थ क्या होता है जीवानों का अनुवानसिक प्रधार्थ यूमंस का क्या होता है क्रोमोजोम गुण सुत्र dna न ठीक है यह पढ़ाया अपन ने लेकिन अपने को पता है कि बैक्टिरिया जो होते हैं बहुत ही सुक्षमदर्सिक जीव है होती ही छोटे जीव जीने अपन नॉर्मल आकों से नगनाकों से नहीं देख सकते हैं उनकों देखने के लिए सुक्षमदर्सिक चाहिए अपन को तो ऐसे बैक्टिरियाओं का ऐसे या चोटे जीवों का या माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स का जनेटिक माटेरियल क्या हो सकता है सिंपल से बात एक रोमोसोम होगा अब उसको किस नाम से जाना जाएगा उसके बारे में आपको जानना है तो जो eukaryotic animals होते हैं, sorry prokaryotic, prokaryotic animals, bacteria क्या है prokaryotic या eukaryotic? तो prokaryotic animals की cells में, present nucleus, present nucleus, या मैं कहूँ आपको कि जो eukaryotic animals होते हैं, जो eukaryotic animals होते हैं, उनकी cell में, available या present nucleus, double unit membrane, double unit membrane, prokaryotic animals में अगर nucleus की बात कर लिए, तो वो चीज गलत हो जो, जाएगे, या कि prokaryotic cells में nucleus होता ही नहीं है, तो pro-eukaryotic animals की cells में, available nucleus, double unit membrane, यानि, दोहरी, इकाई, जिल्ली, यह होता है इसका उन्तलब, जो अपने first year में clear किया था, double unit membrane, यानि कि जो eukaryotic cells है, यह कोई cell है, इसके center में क्या है nucleus है, यह है double unit membrane, या दोहरी, इकाई, जिल्ली, इसे बोलते हैं, nuclear membrane, हिंदी में क्या बोलेंगे nuclear membrane को, केंद्रक कला, केंद्रक कला, यानि कि अब दख तो अपनने, या पस्टेर में अपनने clear कर लिया था, कि यह जो cell की membrane है, यह दोहरी, या double unit membrane होती है, protein lipid, protein से मिलकर बने विया होती है, लेकिन, अगर cell के अंदर, हाइटोपलाजम में available, यह eukaryotic cell में, nucleus की बात की जाए, तो nucleus भी, एक double unit membrane, या दोहरी काई, जिल्ली, इसे बोलते हैं, nuclear membrane या एंदर कलाग से घिरा हुआ रहता है, लेकिन, प्रोकेरियोटिक, यह कोई प्रोकेरियोटिक cell है, लेकिन, प्रोकेरियोटिक cell में, जैसे या, for example, बेक्टिरिया में, या बेक्टिरिया के DNA को इस प्रकार की, इस प्रकार की, किसी भी membrane द्वारा, परिबद नहीं किया जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पर, simple सा, fibril part बनाया है, fibril जैसा, वापिस बना रहा हूँ, देखना, एक fibril part, ऐसे, बस, ऐसा होता है, यानि कि, इसके चारों तरफ, ऐसी membrane, double unit membrane द्वारा, इस genetic molecule को, या material को, cover नहीं किया जाता, इसलिए मैं कह रहा हूँ, कि bacterial cell के DNA को, इस प्रकार की, double unit membrane जैसी, किसी भी membrane से, परिबद या cover, नहीं किया जाता है, आता है, इन prokirotic cells, या, bacteria, की, इस structure को, या, इस genetic structure को, नुकलियोईड, इस नाम से, नुकलियोईड, या, क्रो, मेटीन, बोडी, के नाम से, जाना जाता है, जो, double unit membrane से, गिरी वी सरंचना नहीं है, bacterial cell का DNA, double unit membrane से, गिरी वी, या, परिबद सरंचना नहीं है, अता है, bacterial cell के, इस genetic material, या, structure को, नुकलियोईड, या, क्रोमेटीन, बोडी के नाम से, जाना जाता है, इसे अपन, नुकलियस नहीं बोलेंगे, क्या बोलेंगे, नुकलियोईड, या, क्रोमेटीन, बोडी, यहां तक प्लियर है, ओके, आगे बढ़ते हैं पन, अब अपन बात करेंगे, कि, नुकलियोईड क्या होता है, अभी तक तो अपन नहीं ये जाना, कि किन cells में, double unit membrane से, कवर किया जाता है, नुकलियस को, किस में नहीं किया जाता, और बैक्टिरिया सेल की बात हो रही है, जनेटी मिटेरियल की बात हो रही है, बैक्टिरिया में, तो उसको किस नाम से जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है, नुक्लीयोइड ये क्रोमेटिन बोडी। इसको अपन डिटेल से जाखेंगे। यहाँ तक clear है सबी के। जो नुक्लीयोइड है नुक्लीयोइड है, हिंदी में भी ऐसे नुक्लीयोइड ही बोलेंगे, ठीक है। क्या आप दूसरा नाम बोलना चाहो तो chromatin body बोल सकते हैं Nucleoid क्या होता है कि अगर अपन किसी bacterial cell को किसी prokaryotic cell को electron microscope electron microscope के माध्यम से देखे इस cell को तो इसका genetic material तो इस cell का genetic material या अपने से molecule भी बोल सकते हैं genetic material या genetic molecule कैसा दिखाई देगा tantukie बनाए मैंने पहले यहाँ पे diagram बना रखाई पहले कैसा दिखाई देगा tantukie tantukie दिखाई देगा जिसे अपने बोलते हैं जिसे अपने बोलते हैं fibular fibular यानि कि bacterial cell को electron microscope की साहता से अगर देखा जाए तो उसका genetic material या molecule tantukie या fibular shape का दिखाई देता है इससे बिलकर बनावा होता है DNA से क्या है यह DNA clear है तो bacterial cell का जो DNA है उसे अपन क्या बोल सकते हैं bacterial cell का chromosome या गुनसुत्र बोल सकते हैं नहीं बोल सकते हैं chromosome किससे मिलकर बने होता है DNA और protein से तो अपन इस DNA को क्या बोल सकते हैं bacterial cell का क्रोमो सोम या गुन सुत्र बोल सकते हैं नहीं बोल सकते हैं बोल सकते हैं यहां तक क्लिर है अब यू केरियोटिक सेल की में बात करूँ यू केरियोटिक सेल का जो क्रोमो सोम होता है जो गुन सुत्र होता है वह शारिये हिस्टोन प्रोटीन से मिलकर बना होता है त्यान से सुनना यूकेरियोटिक क्रोमोसोम सारी हिस्टोन प्रोटीन यूकेरियोटिक एनिमल्स का जो क्रोमोसोम है कोसिका का वह हैं सारी हिस्टोन प्रोटीन से मिलकर बनावा होता है लेकिन प्रोटीमिल्स प्रोकेरियोटिक जो सेल्स होती है उनका जो क्रोमोसोम है प्रोटीन जो यूकेरियोटिक से मिलकर बनावा है यह चीज आप ध्यान रखना कि यू केरियोटिक सेल्स का जो क्रोमोजोम है वह है क्षारिये हिस्टोन प्रोटीन से मिलकर बना होता है जबकि एक बेक्टिरियल सेल का क्रोमोजोम हिस्टोन प्रोटीन क्षारिये हिस्टोन प्रोटीन से मिलकर नहीं बनावाद, क्लियर है, ये चीज मैंने आप उसाइट फस्टिर में भी बता दीती है और वापिस से यहाँ पे क्लियर कर दे रहा हूँ, क्लियर है तो ये था नुकलियोईड है, अपने जाना नुकलियोईड के बारे में कि अगर अपन किसी बेक्टेरियल सेल को electron microscope से देखेंगे, तो उसका जो अनुवांसिक प्रदहार्थ है तो genetic, उसका material है, जो molecule है, वो अपन को fibrillar दिखाई देता है तंतुकी दिखाई देता है, ऐसे, जो DNA से मिलकर बनावा होता है इसे अपन क्रोमोजोम या गुण सुत्र भी कहते हैं यूक्रियोटिक एनिमल्स का क्रोमोजोम सारी हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है जबकि प्रोक्रियोटिक का सारी हिस्टोन प्रोटीन से मिलकर नहीं बना गोता है या तक क्लियर है, अब अपन बात करेंगे क्रोमोसोम की, गुण सुत्र की, इसकी यानि नुक्लियोड की ही बात करेंगी कि इस क्रोमोजोम को अगर अगर अपन और अधिक आवर्दित करके सुक्सम दर्शी द्वारा देखे तो यह कैसा दिखाई देता है उसके बारे में डिटेल से अपन चर्चा करेंगे तो अपना नेक्स टोपिक है इसमें क्रोमोजोम्स यहां तक क्लीर है समझ में आ गया होगा सिंपल सा है कोई हार्ड बात नहीं है इसमें पहले से पढ़ी वी चीजे हैं तो सोड़ा डिटेल में चल रहे हैं अपन क्रोमोजोम की अगर बात की जाए बैक्टिरियल सेल में तो राउंड सेप रखते हैं यानि कि गोल अकरती में होते हैं जैसे कि गोल-गोल लड़ू गोल-गोल गुलाब जामुन गोल-गोल रसगुल्ले लेकिन इनमें भी आजगर वेराइटी आने लग गी है जो पूटे भी आते हैं नेक्स टोपिक है अपना इसमें क्रोमोसोम ठीक है अधिकतर जो क्रोमोसोम होते हैं वो राउंड सेप रखते हैं कौनसी राउंड सेप रखते हैं जो माइक्रो फाइबर से मिलकर बने होते हैं इससे माइक्रो फाइबर्स यहीं कि सुक्स में तंतों से मिलकर बने होते हैं इन फाइबर्स की लंबाई वन से टू जो माइक्रो फाइबर्स है जो आपसे मिलकर एक राउंड से बनाते हैं क्रोमोसोम की यह हैं फाइबर एक से दो एम एम लंबे होते हैं है अगर इन क्रोमोसोम का काट लिया जाए काट का मतलब है dissection या dissection आप जिसे बोलते हो अगर इनका काट लिया जाए जिसे बोटनी में आप section cutting करते हो वैसे इनका काट लिया जाए और उसको देखा जाए उसकी study की जाए तो यह हैं लगभग पान सो से नो सो इतने पान सो से नो सो माइक्रो फाइबर्स पान सो से नो सो माइक्रो फाइबर्स जेसी तंतुओं से आपस में मिलकर कही जगहों पर वलनित होकर वलनित जिसे अपन बोल चुकते हैं folds F-O-L-D-S यानि कि अगर एक क्रोमोजोम का section लिया जाए dissection किया जाए तो लगभग पान सो से नो सो माइक्रो फाइबर्स से मिलकर बनावा दिखाई देता है ये पान सो से नो सो माइक्रो फाइबर्स की जो रचनाएं है यह हैं कहीं जगहों पर क्रोमोजोम की बात कहीं जगहों पर अंतर वलेत या वलनित होकर या fold होकर flower जेसी सरंचना बनाती है केसी सरंचना बनाती है flower flower या एक फूल जेसी सरंचना बना लेती है अतहें अपन कहे सकते हैं यह कहें सकते हैं कि एक bacterial cell का क्रोमोसोम एक bacterial cell का क्रोमोसोम cell की अपेक्सा कई हजजारों गुना अधिक लंबा होता अब लंबा क्यों होता है अपनने जान लिया है कि एक क्रोमोसोम जो एक fiber का बना होता है जिसकी size 1-2 mm है अगर उसका काट रिये जाए तो 500 से 900 micro fibers जेसी स्रचनाओ के दुवारा वलनित होकर एक flower जेसी स्रचना बना लेता है तो अपन देख सकते हैं कि इतने लंबे micro fibers है बहुत सारे तो एक bacterial cell की अपेक्सा कही हज़रों गुना लंबा अपने आप हो जाता है अब इतना लंबा है तो इस cell में आया कैसे इस cell में आया कैसे क्योंकि यह है कहीं जगों पर वलन बनाया है इसने ऐसे जो flower जैसे है फिक है और वो flower जैसे कैसे है उसका एक diagram बनाते हैं तब कि आपके बहुत अधिक clear समझ में आ जाए यहां तब clear है तो अपन नहीं जाना chromosome में यह microfiber से मिलकर बना होता है chromosome microfiber से मिलकर बना होता है वो microfiber किसके बने होते हैं protein और DNA protein कौन सा है histone protein नहीं है histone protein किस में होगा histone protein होगा eukaryotic cells के chromosome में जबकि prokaryotic या bacterial cell के chromosome में non histone protein होगे जो मैंने आपको पिछली क्लास में पस्तियर में बताया होगा अब अपन इनहीं chromosome की कुछ diagram बना लें तो अपने और clearly समझ में आ जाए सारी कहन क्या है chromosomes इसी में मैं आपके सामने एक diagram बनाओ एक तो simple circular form इसी में अगर मैं आपके सामने double fibril यह डबल fibril ही होता है mostly ऐसे yellow एक बनाओं में आपके सामने एक फ्लोवर जैसी से रंचन है ऐसे तो जो n number का diagram है यह दोनो इने अपन बोल सकते हैं circular या unfolded chromosome circular लिखा है मतलब circular है circle की जैसे गोल गोल है या unfolded folded fold कहीं नहीं बने है लेकिन जो second diagram बनाया है मैंने यह वाला इसे अपन बोलेंगे folded chromosome क्योंकि इसने वलन बनाया है वलन कैसे बनाया है flower जैसे तो अपने इसे लिखेंगे folded chromosome तो यह कुछ diagram है जो आपको chromosome वाले point में add कराना है जो मैंने आपको theory में समझाया है उसी के coding यहाँ पर diagram बनाया है फस्ट diagram है जिसमें दो diagram है circular बोल सकते है यह अपन इसी का आवरदित diagram बनाया है तो double fibril होता है रोमोजोम होता है double fibril होता है इसलिए मैंने double fibril बनाया है जिसे DNA अपन फस्टी में पढ़ए थे DNA के type A-DNA, B-DNA, C-DNA, Z-DNA वैसे ही तो यहाँ पर मैंने इसलिए लिखा है circular या unfolded क्योंकि इसने fold नहीं बनाया है लेकिन second diagram अजनेक जगह उपर fold बनाया है इसने इसलिए फ्लोवर जैसे सरंचना अपन वो धिक रही है इसलिए मैंने लिखा है folded chromosome clear है समझ में आ गया होगा आपको आज का जो topic था अपना genetic material of bacteria जिसमें अपने nucleoid की बात की और chromosomes की detail में बात की bacteria का genetic material क्या कहलाएगा nucleoidia chromatin body ना की nucleus clear है ठीक है इस class में आज के लिए इतना ही next class में अपन देखेंगे plasmid ठीक है बने बात